So good evening all and this is Jitendra Shukla, senior physics faculty Resonance Kota. और अभी मैं फिजिक्स का जो एनालिसिस है कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आए उसकी बात करने जा रहा हूँ। और जनरली आपको पता है वो सेम ट्रेंड अभी भी फॉलो हो रहा है। अब देखिए अभी बच्चों से जो 26 के Evening Shift में मेमोरी बेस्ड जो भी क्वेश्चंस हम लोगों ने कलेक्ट किए या उनसे बात की, उसके अकॉर्डिंग जब इस पूरे 21 क्वेश्चंस हमें मिले, उसके बेस पर अगर मैं बात करूं तो जो अपना इलेक्ट्रोडायनेमिक्स है इससे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आए 8 और टोटल मार्क्स के अकॉर्डिंग हो गए 32 और इसका वेटेज बना 27%। इसी उसमें देखें अगर तो कैपेसिटेंस में सिर्फ दो क्वेश्चंस हैं जो कि काफ़ी हैं अगर पीछे ट्रेंड को देखें, और टोटल मार्क्स 8, वेटेज हुआ 7%। इसी टाइप से जब करंट इलेक्ट्रिसिटी 1 क्वेश्चन, ट्रेंड भी यही है। Electromagnetic field 2 questions, electromagnetic inductions again 2 questions, electrostatics 1 questions. अब इसमें इंडिविजुअली अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को देखो तो थोड़ा सा कम लग रहा है। Heat and thermodynamics again 1 question, KTG and thermodynamics again 1 question, mechanics 8 questions. और टोटल अगर मार्क्स पे नज़र डालो तो इसमें इलेक्ट्रोडायनेमिक्स 32 यानी 27% और मैकेनिक्स का जो पोर्शन है जिसमें बहुत अभी इसको और भी हम लोग बात करेंगे, टोटल 8 क्वेश्चंस है, 32 और इसका 27% ओवरऑल जा रहा है, जो पीछे अभी जो मॉर्निंग में शिफ्ट हुई है लगभग उसी के आसपास है। तो और इसको देखते हैं आगे, जैसे अगर टॉपिक में मैकेनिक्स के बाद भी चले, मैकेनिक्स के अंदर आके देखें तो सेंटर ऑफ मास इसमें 1 क्वेश्चन है, एरर इन मेजरमेंट से अगेन 1 क्वेश्चन है, fluid mechanical mechanics property of matter 1 question, 4 marks 3%, gravitation हर साल आता है, हर पेपर में आता है, 1 फिर से आ रहा है, relative motion 1 question, rigid body dynamics 1 question, Newton's laws of motion, Newton's laws of motion में ये अपने 2 question, modern physics 3, electromagnetic wave and communication 1, semiconductor 1, atomic physics 1, Optics one and geometrical optics and physical optics में वन। यानी इस पूरे पेपर को अगर हम लोग एक तरीके से देखें, या जो अभी पेपर और भी होने वाले हैं, उसमें हर एक चैप्टर से कोई ना कोई क्वेश्चंस आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा ट्रेंड किसी पर्टिकुलर चैप्टर में नहीं है, पर जनरली कोई भी चैप्टर, चाहे वो रिलेटिव हो या एटॉमिक हो, जितने भी चैप्टर हैं अपने सीरियल से हर एक से एक एक क्वेश्चन मिनिमम पूछा जा रहा है। बट कुछ है मॉडर्न में, जैसे nuclear, atom, photo electric effect, इन सबको मिला के हम लोग तीन कैटेगरी में जनरली मान लेते हैं, तो यहाँ भी तीन दिखाई दे रहे हैं। अब अगर इन पूरे क्वेश्चंस में ये तो पता हो गया कि स्टार्टिंग से लेके एंड तक सभी से कोई ना कोई एक एक क्वेश्चन मिनिमम पूछा गया है, मैकेनिक्स को छोड़ के थोड़ा ज़्यादा है। अगर ओवरऑल पेपर फिजिक्स के हम लोग Evening Shift को देखें अभी 26 वाले को, कि डिफ़िकल्ट लेवल कैसा है और इजी लेवल कैसा है, जो अपने मेमोरी बेस्ड बच्चों से क्वेश्चन हम लोगों ने कलेक्ट किए उसको देखते हैं। तो उसके बेस पे अगर सब ये अपना फिजिक्स की हम लोग बात कर रहे हैं, जो एलेवेंथ पोर्शन है, अक्सर बच्चों को रहता है कि सर इलेवेंथ से कितना आता है, ट्वेल्थ से कितना आता है, तो अगर इन 21 क्वेश्चंस के बेस पे हम बात करें तो अपने क्लास 11 से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 10, तो इसके अकॉर्डिंग मार्क्स हुए 40। अगर इस 21 में से ही हम देख रहे हैं तो ट्वेल्थ में 11 है, थोड़ा एक एज ज़्यादा है, 44, 33%, 37%। ओवरऑल इससे हम लोग एक कंक्लूजन ये ले सकते हैं कि लगभग 11th और ट्वेल्थ अप्रॉक्सीमेटली इक्वल ही आता है, और ज़्यादातर क्वेश्चंस भी एनसीईआरटी बेस्ड ही हैं, तो उसी अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशन करें। टॉपिक वाइज और चैप्टर वाइज बात करने के बाद एक और डाउट अपने माइंड में आता है कि टफ पेपर आया, इजी पेपर आया। तो अगर हर क्वेश्चंस को हमारे हम लोगों ने जो एनालिसिस किया उसके बेस पे कुछ और दिख रहा था कि ये जो टोटल क्वेश्चंस थे, अपना जो पैरामीटर है कि अगर हम इजी लेवल को वन मार्क्स, मीडियम को टू और डिफ़िकल्ट को तीन, तो इसके बेस पे जब पूरा एनालिसिस है तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो यहाँ पर एट है वो इजी लेवल पर है, जो टोटल मार्क्स बनते हैं थर्टी टू, और मीडियम लेवल पे इस आउट ऑफ ट्वेंटी वन से ट्वेल्व क्वेश्चंस हैं जिनके मार्क्स बनते हैं फोर्टी एट, और डिफ़िकल्ट लेवल वन यानी मार्क्स बनते हैं फोर। तो अगर इन तीनों के यहाँ पे ओवरऑल डिफ़िकल्टी लेवल देखें तो वन पॉइंट सिक्स सेवन, जैसा मैंने बोला कि इजी यानी वन, मीडियम टू और डिफ़िकल्ट तीन, तो इसमें से जब ओवरऑल निकाल रहे हैं लेवल तो वन पॉइंट सिक्स सेवन आ रहा है, यानी मीडियम से थोड़ा सा ऊपर। तो ना तो इस पेपर को टफ तो नहीं बोल सकते, मॉडरेट बोल सकते हैं। So thank you.